Hello students, maths class 4th, exercise 2.7, question number 2. Round off the numbers to the nearest 100. Round off numbers निकालना है किसके नियरेस्ट हंड्रेड के नियरेस्ट। पिछली वीडियो में हमने राउंड ऑफ के बारे में पढ़ा था डिटेल से, आप पहले वो वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद सोल्व करोगे। हाँ जी, नियरेस्ट हंड्रेड निकालना तो नियरेस्ट हंड्रेड में ए पार्ट स्टेटमेंट गिवन है seventy eight thousand nine hundred sixty four. Statement given है, नियरेस्ट टू हंड्रेड निकालना तो हंड्रेड के लिए क्या रूल हमने लिए, रूल लिखे थे हमने हंड्रेड के लिए कि जब नियरेस्ट टू हंड्रेड निकालना है तो हम हंड्रेड प्लेस पे जाएँगे फर्स्ट ऑफ ऑल, और हंड्रेड प्लेस किसके अकॉर्डिंग, उससे पहले वाले डिजिट रिमेन सेम एंड उसके बाद वाले डिजिट किसके अकॉर्डिंग चेंज होंगे, उस, यानी कि हंड्रेड प्लेस वाला डिजिट किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, टेंस प्लेस वाले डिजिट के। अगर टेंस प्लेस पे फाइव से बड़ा नंबर है तो हंड्रेड प्लेस वाले में वन ऐड हो जाएगा। अगर यहाँ पे फाइव से छोटा नंबर है तो हंड्रेड प्लेस वाले डिजिट में कोई चेंज नहीं होगा और ये दोनों नंबर वंस और टेंस प्लेस बोथ केस में जीरो हो जाएँगे, या टेंस प्लेस फाइव से कम है या फाइव से फाइव या फाइव से बड़ा है। दोनों ये नंबर वंस और टेंस हंड्रेड के बाद जितने भी प्लेस आते हैं वंस और टेंस दोनों जीरो हो जाएँगे। तो यहाँ पे निकालते हैं seventy eight thousand nine hundred sixty four is rounds off to, is rounds off to, किसके राउंड्स ऑफ टू होंगे, नाइन के बाद हंड्रेड प्लेस पे नाइन है, यानी कि उसके बाद उससे पहले जो डिजिट है वो सेम रहेंगे, seventy eight same as it is. Hundred place पे नाइन गिवन है, नाइन के बाद जो सिक्स है टेंस प्लेस पे वो सिक्स क्या है, फाइव से बड़ा है, फाइव से बड़ा है तो इसमें पहले वाले डिजिट में एक ऐड हो जाएगा, यानी कि नाइन में प्लस वन हो, हो जाएगा, तो नाइन, नाइन में प्लस वन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। टेन हो गया तो वो वन कैरी हो गया, तो यहाँ पे वन प्लस करेंगे तो एट प्लस वन नाइन हो जाएगा, यहाँ पे नाइन आएगा, यानी कि सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन थाउजेंड। उसके बाद लास्ट वाले दोनों डिजिट जीरो हो जाएँगे, यानी कि सेवेंटी नाइन थाउजेंड इसकी राउंड ऑफ वैल्यू आई है, क्योंकि यहाँ पे नाइन था, जो हंड्रेड प्लेस नाइन था, हंड्रेड प्लेस में नाइन में हमने वन प्लस किया तो टेन बन गया, टेन के लिए जीरो लिखा हंड्रेड प्लेस पे, और जो वन एक्स्ट्रा है वो कैरी चला गया थाउजेंड प्लेस पे, इस, इसलिए थाउजेंड प्लेस क्या हो गया, नाइन हो गया, सेवेंटी नाइन थाउजेंड हो गया। हाँ जी, नाउ बी पार्ट सोल्व करेंगे। Eighty six thousand two hundred fifty nine is rounds off to, rounds off to, हाँ जी, hundred place nearest to hundred हमने निकालना है, नियरेस्ट टू हंड्रेड निकालना है तो हंड्रेड प्लेस पे जाएँगे, वंस टेंस हंड्रेड, हंड्रेड पे टू गिवन है, उससे पहले के दो, दोनों डिजिट सेम रहेंगे, और हंड्रेड प्लेस किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है, टेंस प्लेस के अकॉर्डिंग। टेंस प्लेस पे हमें फाइव गिवन है, फाइव होता है या फाइव से बड़ा हो तो क्या हो जाता है, हंड्रेड प्लेस वाले में वन ऐड हो जाता है, डिजिट में वन, टू में वन प्लस करेंगे तो थ्री, देन यहाँ पे ये, ये लास्ट वाले दोनों digit zero. Now C part, C part में fifteen thousand two hundred seventy four is rounds off to, Rounds off to fifteen thousand two hundred ये टू गिवन है हंड्रेड प्लेस पे, इसके बाद सेवन है तो यहाँ पे वन प्लस हो जाएगा, फिफ्टीन ऐसे लिखेंगे टू के प्लेस पे थ्री एंड लास्ट में ज़ीरो, यानी कि fifteen thousand three hundred. Now D part, D part के स्टेटमेंट गिवन है twelve thousand fifty eight is rounds off to, rounds off to किसके राउंड्स ऑफ होगा, हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे जीरो गिवन है तो जीरो के बाद तो हंड्रेड प्लेस किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है, टेंस प्लेस के अकॉर्डिंग। हंड्रेड प्लेस चेंज होगा उससे नेक्स्ट वाला प्लेस यानी कि टेंस प्लेस के अकॉर्डिंग। टेंस प्लेस पे फाइव या फाइव से बड़ा होता है तो वहाँ पे वन प्लस हो जाता है, फाइव से कम होता है तो वो सेम रहता है। तो यहाँ पे फाइव फाइव या फाइव है यानी कि हंड्रेड प्लेस में वन प्लस हो जाएगा, जीरो के प्लेस पे क्या हो जाएगा वन, और उससे पहले वाले दोनों डिजिट सेम रहेंगे यानी कि ट्वेल्व आएगा पहले ट्वेल्व थाउजेंड और जीरो के प्लेस पे वन, जीरो में वन प्लस हो गया क्योंकि यहाँ पे फाइव गिवन था तो ये दोनों प्लेस जीरो हो जाएँगे, तो क्या हो गया twelve thousand hundred. Now E part, F part, G part and H part आप खुद से सोल्व करोगे। Now question number third, round off the following numbers to the nearest thousand. Question number two में हमने राउंड ऑफ टू हंड्रेड निकाला था, अब हम निकालेंगे round off to thousand. Round off to A part लेते हैं पहले, स्टेटमेंट गिवन है हमें sixty thousand five hundred thirty five is rounds off to, rounds off to ये किसके राउंड्स ऑफ होगा, नियरेस्ट टू थाउजेंड हमने निकालना है, किसके नियरेस्ट निकालना है, नियरेस्ट टू थाउजेंड। तो थाउजेंड प्लेस पे जाएँगे, ones tens hundred thousand, thousand place पे जीरो गिवन है यानी कि इससे पहले वाले सभी डिजिट सेम रहेंगे, उसके बाद जो थाउजेंड प्लेस चेंज होगा या ना होगा वो किससे, किसके अकॉर्डिंग हमें पता चलेगा, थाउजेंड से नेक्स्ट प्लेस यानी कि हंड्रेड के अकॉर्डिंग। जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में हमने किया था नियरेस्ट टू हंड्रेड किया था तो हंड्रेड प्लेस किसके अकॉर्डिंग चेंज हो रहा था, टेंस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे थाउजेंड है तो थाउजेंड किसके, उससे नेक्स्ट वाला प्लेस यानी कि हंड्रेड प्लेस के अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो हंड्रेड प्लेस में अगर जीरो से लेके वन तक, जीरो से लेके फोर तक डिजिट गिवन है तो थाउजेंड प्लेस में कोई चेंज नहीं होगा। अगर फाइव या फाइव फाइव टू नाइन हमें डिजिट गिवन है तो थाउजेंड प्लेस में वन प्लस हो जाएगा और लास्ट वाले तीनों डिजिट बोथ केस में जीरो हो जाएँगे। हाँ जी, यहाँ पे सिक्स गिवन है टेन थाउजेंड प्लेस पे तो सिक्स आ जाएगा। अब थाउजेंड प्लेस पे जीरो है तो उसे नेक्स्ट हंड्रेड प्लेस चेक किया हमने, यहाँ पे फाइव है, फाइव है तो वहाँ पे वन ऐड हो जाएगा यानी कि जीरो में प्लस वन करेंगे तो वन आ गया, यहाँ पे तीनों प्लेस जीरो हो जाएँगे। हाँ जी, नियरेस्ट टू थाउजेंड निकाल रहे हैं तो थाउजेंड वाले प्लेस के बाद सभी डिजिट क्या होंगे, जीरो होंगे, या यहाँ पे या हंड्रेड प्लेस फाइव है या फाइव से कम है। हाँ जी, now B part, B part में one lakh thirty thousand seven hundred forty two is rounds off to, Is round off to thousand place पे यहाँ पे ज़ीरो गिवन है, हंड्रेड प्लेस पे चेक करते हैं तो हंड्रेड प्लेस फाइव से बड़ा है, फाइव से बड़ा है तो यहाँ पे वन ऐड हो जाएगा और ये लास्ट वाले तीनों ज़ीरो हो जाएँगे और उससे पहले दोनों डिजिट सेम रहेंगे। थर्टीन यहाँ पे ज़ीरो के प्लेस पे वन हो गया, वन और ये तीनों ज़ीरो, तो one lakh thirty one thousand इसके राउंड्स ऑफ़ वैल्यू आई है। Now C part, C part में six seven eight nine three seven यानी कि six lakh seventy eight thousand nine hundred thirty seven number हमें गिवन है। थाउज़ेंड प्लेस पे one tens hundred thousand place पे एट गिवन है। एट प्लेस पे जाएँगे, एट के अकॉर्डिंग एट थाउज़ेंड के पहले वाले क्या रहेंगे, सेम होते हैं। इस राउंड्स ऑफ़ टू, इसके राउंड्स ऑफ़ वैल्यू निकालेंगे। राउंड्स ऑफ़ टू किसके राउंड्स ऑफ़ होगा, इससे पहले वाले डिजिट सेम रहेंगे, सिक्सटी सेवन सेम, कोई चेंज नहीं होगा इनमें। और यहाँ पे एट गिवन है थाउज़ेंड प्लेस पे, तो एट से नेक्स्ट वाला प्लेस देखते हैं, हंड्रेड प्लेस, हंड्रेड प्लेस पे नाइन गिवन है यानी कि फाइव से बड़ी वैल्यू है तो इसमें वन प्लस हो जाएगा, यानी कि इससे नेक्स्ट थाउज़ेंड से नेक्स्ट वाले प्लेस पे अगर फाइव फाइव या फाइव से बड़ी होती है तो वहाँ पे वन ऐड हो जाता है, अदरवाइज़ वो सेम रहता है, पीछे वाले ज़ीरो हो जाते हैं। तो यहाँ पे तो फाइव से बड़ा है तो एट के प्लेस पे आएगा नाइन, क्योंकि एट में प्लस वन कर देंगे उसमें थाउज़ेंड प्लेस वाले डिजिट में, और पीछे थ्री ज़ीरो। हाँ जी, now D part thirteen thousand four hundred thirteen thirty thirty nine is rounds off to किसके राउंड्स ऑफ़ होगा, नियरेस्ट टू थाउज़ेंड निकालना है तो थाउज़ेंड प्लेस पे थ्री गिवन है, थ्री थाउज़ेंड किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, हंड्रेड के अकॉर्डिंग। नियरेस्ट टू थाउज़ेंड किसके अकॉर्डिंग होगा, हंड्रेड प्लेस पे, हंड्रेड पे प्लेस पे यहाँ पे फाइव से कम वैल्यू, फाइव से कम है नंबर, जो डिजिट हमें गिवन है फाइव से कम है, तो कहाँ पे क्या थाउज़ेंड प्लेस में कोई चेंज नहीं होगा, वो सेम रहेगा और उससे पहले वाले डिजिट तो सेम रहते ही होते हैं, तो यहाँ पे थ्री सेम रहेगा, वन ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हंड्रेड प्लेस पे नंबर जो डिजिट है हमारा फाइव से कम है और लास्ट वाले तीनों थ्री ज़ीरो। हाँ जी, now A part, F part, G and H part आप खुद से ट्राई करोगे। Thank you.